Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं हमारे सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत जो हमारी फिफ्थ यूनिट है, जिसमें हमने लास्ट वीडियो जिला प्रशासन का किया था। आज हम करेंगे न्याय व्यवस्था। आपने यदि देखा होगा तो आपकी जो फिफ्थ यूनिट है जिसमें आपका बिल्कुल लास्ट टॉपिक है न्याय व्यवस्था। तो हमें ये करना इसलिए जरूरी है क्योंकि हम अपनी जो न्यायिक व्यवस्था है, सरकार के हमारे जो तीन अंग है, जिसमें जो तीसरा अंग है न्यायपालिका, जिसमें हमने सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की बात हमने RBSE की जब बुक की थी तो उसके अंतर्गत कर ली थी, लेकिन राजस्थान के विशेष संदर्भ में अधीनस्थ न्यायालय की बात हमने नहीं की थी और यही हमारे syllabus में नया ऐड हुआ है, तो इसलिए आपको ये करना बहुत जरूरी है। चलिए इसे हम समझते हैं। भारतीय न्यायिक व्यवस्था। तो सबसे पहले हम शुरुआत में थोड़ा सा ढांचा समझ लेते हैं। स्वरूप कैसा है, एकीकृत न्यायिक व्यवस्था। और क्यों है ये एकीकृत न्यायिक व्यवस्था? क्योंकि यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय जो है वह बिल्कुल अलग कार्य नहीं कर रहा है, उच्च न्यायालय अलग कार्य नहीं कर रहा है, अधीनस्थ न्यायालय जो है वह अलग कार्य नहीं कर रहा है। इन तीनों, ये तीनों जो हैं ये एकीकृत न्यायिक व्यवस्था है, यानी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो अधीनस्थ न्यायालय जो है सबसे नीचे स्तर पर जो होता है, जो कि हमारे जिले, हर जिले में या अधीनस्थ न्यायालय जो है वह बनाया जाता है, या तो सबसे निचले स्तर पर है अधीनस्थ न्यायालय। तो अधीनस्थ न्यायालय से उच्च पर है उच्च न्यायालय। यदि हमारे कार्य जो है वो अधीनस्थ न्यायालय में पूरे नहीं होते हैं, हमारी अपील जो है वो अधीनस्थ न्यायालय में नहीं पूरी होती है, तो हम अपील कर सकते हैं हाई कोर्ट में। यदि हाई कोर्ट में भी ये नहीं हो पाती है तो हम सर्वोच्च न्यायालय में जा सकते हैं अपने न्याय के लिए। लेकिन यदि आप कहें कि सर्वोच्च न्यायालय से भी ऊपर, यदि हमारे सर्वोच्च न्यायालय में सुनवाई नहीं होती है, अच्छे तरीके से हम संतुष्ट नहीं हैं, तो हम इसके ऊपर राष्ट्रपति के पास जा सकते हैं। तो नहीं, सर्वोच्च न्यायालय जो है वो बिल्कुल अंतिम अपीलीय न्यायालय है, ये आपको समझना होगा। यदि हम सर्व, सर्वोच्च न्यायालय से खुश नहीं हैं तो हम इसके बाद किसी भी न्यायालय में नहीं जा सकते हैं। यही अंतिम न्यायालय है, यही उच्चतम संस्था है। यदि हमें राष्ट्रपति के पास जाना होगा तो हम केवल समाधान के लिए जा सकते हैं। तो इस तरीके से ये ढांचा है कि इसीलिए यह एकीकृत न्यायिक व्यवस्था कहलाती है। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय जो है वह उसके अंतर्गत तो उच्च न्यायालय आती है और उच्च न्यायालय के अंतर्गत जो है वो अधीनस्थ न्यायालय आते हैं। उच्च न्यायालय अनुच्छेद 214 के अंतर्गत गठन किया गया है। वर्तमान में कुल 25 उच्च न्यायालय हैं। ठीक है, वर्तमान में हमारे कितने उच्च न्यायालय हैं? 25 उच्च न्यायालय हैं। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ये याद रखनी है, जिसमें 20 उच्च न्यायालय जो हैं वो प्रत्येक राज्य में है और 3 उच्च न्यायालय।
जो कि आठ राज्यों में तीन जो कि साझा न्यायालय हैं, ठीक है? आठ राज्यों के केवल तीन न्यायालय ही हैं और दो न्यायालय जो हैं, उच्च न्यायालय, वह हमारे यूटी के हैं, यानी कि हमारे जो केंद्र शासित प्रदेश हैं, उनके लिए बनाए गए हैं। तो ये 20, 30 और दो, 25 उच्च न्यायालय हैं। किस तरीके से? 20 जो है वो प्रत्येक राज्य का एक उच्च न्यायालय, तीन उच्च न्यायालय जो है वो आठ राज्यों के हैं और जो कि साझे में हैं, और दो उच्च न्यायालय जो है वो हमारे केंद्र शासित प्रदेशों के हैं। एक जनवरी 2019 में आंध्र प्रदेश जो 25वां राज्य बना, एक जनवरी 2019 को आंध्र प्रदेश 25वां राज्य बना, ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। आठ राज्यों में तीन साझा न्यायालय हैं, वो आठ राज्य कौन से हैं? जिसमें तीन उच्च न्यायालय के नाम है बंबई उच्च न्यायालय, पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय और गुवाहाटी उच्च न्यायालय। ये जो है पंजाब और व हरियाणा उच्च न्यायालय, ये इसी नाम से है और यह पंजाब और हरियाणा का भी उच्च न्यायालय है, यानी पंजाब का एक न्यायालय है पंजाब व हरियाणा उच्च न्यायालय, और वही न्यायालय हरियाणा का भी है। इसके अलावा गुवाहाटी जो कि पूर्वोत्तर राज्य में अरुणाचल प्रदेश, असम, मिजोरम और नागालैंड, इन चारों का जो उच्च न्यायालय है वह गुवाहाटी उच्च न्यायालय है। तो ये तीन साझा न्यायालय जो है यह आठ राज्यों के हैं और बीस जो राज्य हैं उनके खुद के उच्च न्यायालय हैं। संघ शासित प्रदेश जो हमने देखे कि दो संघ शासित प्रदेशों के पृथक यानी अलग से न्यायालय, वो कौन से हैं? एक तो दिल्ली उच्च न्यायालय जिसमें स्वयं का अपना पृथक न्यायालय जो है वह है दिल्ली उच्च न्यायालय, जिसमें केवल दिल्ली का ही पृथक न्यायालय है, और जम्मू कश्मीर न्यायालय जिसमें जम्मू कश्मीर और लद्दाख, इन दोनों केंद्र शासित प्रदेशों का जो न्यायालय है वह है जम्मू कश्मीर न्यायालय, और राज्यों के 20 न्यायालय हैं, ठीक है। इसके अलावा जितने भी राज्य बच जाते हैं 20 राज्य, तो उनके स्वयं के न्यायालय हैं। अनुच्छेद 214 इसमें लिखा हुआ है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा, जो कि सातवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत इसे जोड़ा गया कि अनुच्छेद 214 प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा। चलिए अब हम नियुक्ति की बात करते हैं कि उच्च न्यायालय में जो मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीश की नियुक्ति किस तरीके से होती है, क्योंकि हम पहले कर भी चुके हैं लेकिन फिर भी हमारी रिवीजन हो जाएगी। मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति जो है वो कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, राज्यपाल के द्वारा नहीं। भारत के मुख्य न्यायाधीश राज्यपाल के परामर्श और दो वरिष्ठतम न्यायाधीशों की कॉलेजियम व्यवस्था, इनके द्वारा इनकी सलाह पर राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं, ठीक है। और यदि हम बात करें अन्य न्यायाधीशों की तो उनकी नियुक्ति उनकी भी राष्ट्रपति ही कर रहे हैं। यहाँ पर सलाह ले रहे हैं भारत के मुख्य न्यायाधीश, उस राज्य के राज्यपाल और राज्य के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा। नेक्स्ट है योग्यता। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के लिए योग्यता है कि भारत का नागरिक हो, दस वर्ष का उसे न्यायिक अनुभव हो या लगातार दस वर्ष तक उच्च न्यायालय में वकील हो। ये आपका रिवीजन ही है एक तौर पर। शपथ जो है वो राज्य के राज्यपाल द्वारा दिलाई जाती है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि राष्ट्रपति के लिए ये संभव नहीं होता है कि वो हर राज्य में जाकर हर राज्य में जाकर उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ दिलवाएँ। तो वहाँ के जो राज्यपाल हैं उस राज्य के, तो वही शपथ दिलवाते हैं और बासठ वर्ष की आयु तक इनका कार्यकाल जो है वो रहता है, ठीक है। उसके बाद वेतन जो है वो मुख्य न्यायाधीश का होता है दो लाख अस्सी हजार और अन्य न्यायाधीशों का दो लाख पचास हजार। जब पद रिक्ति की बात आती है, अब हमने इनको इनकी जगह पर बैठा दिया, ठीक है, इनको इनका पद दे दिया। तो अब पद को पद से रिक्त करने की जब बात आती है तो वह भी हमें मालूम होनी चाहिए कि जब इन्हें राष्ट्रपति नियुक्त कर रहे हैं तो इनको त्याग पत्र जो है वह भी यही दिला रहे हैं। तो मुख्य न्यायाधीश जो हैं वो उच्चतम न्यायालय के वो राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र देते हैं। संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा इन्हें हटाया जाता है। अब देखिए, मैंने आपको एक क्वेश्चन जो है जिसका आंसर बताया था कि महाभियोग की प्रक्रिया जो है वो राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय इनके न्यायाधीशों के संबंध में महाभियोग की प्रक्रिया जो है वो अपनाई जाती है पदरिक्ति के संबंध में। लेकिन अब आप उसे ध्यान से सुनिए, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको जो बताया था वहाँ पर थोड़ी सी मेरी गलती ही हो गई थी, तो आप बिल्कुल अब इसे अच्छे से करेक्ट करिए कि राष्ट्र की महाभियोग की प्रक्रिया का जो प्रावधान है वो मात्र राष्ट्रपति के लिए है, केवल राष्ट्रपति के लिए है। पद रिक्ति की यदि बात होती है तो राष्ट्रपति को ही महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा हटाया जा सकता है। लेकिन सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीशों को जब पद रिक्ति की बात आती है तो वहाँ उनके लिए जो प्रावधान है वो है साबित कदाचार और असमर्थता, ठीक है। यहाँ पर महाभियोग वर्ड नहीं आएगा, उसके बदले आएगा साबित कदाचार और असमर्थता। तो यदि अपने नोट्स जो है बनाए हैं तो वहाँ पर इसे भी करेक्ट कर लीजिए कि राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया है महाभियोग की प्रक्रिया और सर और सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया है साबित कदाचार और असमर्थता। अब हम बात करेंगे अधीनस्थ न्यायालय की। राजस्थान के संदर्भ में अधीनस्थ न्यायालय जिला एवं सत्र न्यायालय भी इसे कहा जाता है। यह राज्य की एकीकृत न्यायिक व्यवस्था है, ये हम देख चुके हैं। अब हम उच्च न्यायालय को पढ़ चुके हैं, अब हमें अधीनस्थ न्यायालय को पढ़ना है। भाग छह अनुच्छेद 233 से लेकर दो सौ सैंतीस के अंतर्गत हमें अधीनस्थ न्यायालय के बारे में जानकारी मिलती है, जिसे जिला एवं सत्र न्यायालय भी कहते हैं। यहाँ पर दीवानी मामले और फौजदारी मामले, जिला एवं सत्र न्यायालय की बात करेंगे हम तो वहाँ पर दीवानी मामले और फौजदारी मामले इनका निपटारा किया जाता है। दीवानी मामले हमें पता है जो भी संपत्ति, आय, व्यय, जो किराया इनसे संबंधित होते हैं, और फौजदारी मामले जो मारपीट, चोरी, ठीक है, इस तरीके के होते हैं।
जिला एवं सत्र न्यायालय। अब इनकी नियुक्ति जो है वो राज्यपाल द्वारा उच्च न्यायालय के परामर्श पर होती है, ठीक है। जहाँ पर उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय, इनकी बात हमने की थी, राष्ट्रपति कर रहे हैं नियुक्त, लेकिन जिला एवं सत्र न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं वहां के राज्यपाल उच्च न्यायालय के परामर्श पर। न्यायाधीश को न्यायिक व प्रशासनिक शक्तियां प्राप्त हैं, समस्त अधीनस्थ न्यायालयों का निरीक्षण, उम्र कैद से लेकर मृत्यु दंड देने का अधिकार भी रखता है, ठीक है। इस और यह भी कब रखता है? उच्च न्यायालय के अनुमोदन के बाद, स्वयं नहीं कर सकता। जब हाई कोर्ट जो है उनका अनुमोदन प्राप्त हो जाता है तो उसके बाद वह उम्र कैद से लेकर मृत्यु दंड देने का भी अधिकार रखता है। इसके निर्णयों के विरुद्ध जो है वो हाई कोर्ट में जा सकते हैं और हाई कोर्ट से खुश नहीं है तो हम सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। दीवान, उसके बाद हम बात कर रहे हैं दीवानी न्यायालय, जिसमें जिला न्यायाधीश होते हैं, अधीनस्थ न्यायाधीश का न्यायालय जिसमें पच्चीस हजार से लेकर पचास हजार तक का जुर्माना जो है वो किसी भी दंड के ऊपर लगाया जाता है। मुंसिफ अदालतें होती हैं जहां पर पचास हजार तक जुर्माना जो है वो लगाया जाता है। ये बात कर रहे हैं हम दीवानी न्यायालय की, क्योंकि हमें पता है दीवानी न्यायालय के अंतर्गत संपत्ति, आय व्यय और जमीन, इससे संबंधी जो है विवाद जो है वो आते हैं। तो इसके लिए क्या लगाया जाएगा, यहाँ पर पच्चीस हजार से पचास हजार तक का जुर्माना जो है वो लगाया जाता है और मुंसिफ अदालतों में पच्चीस हजार तक का जुर्माना लगाया जाता है। अब जो फौजदारी न्यायालय हैं, अधीनस्थ न्यायालय के अंतर्गत जो फौजदारी न्यायालय हैं, जिन्हें सत्र, जहां पर सत्र न्यायाधीश होते हैं, तो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट, अब फौजदारी न्यायालय के अंतर्गत जो है वो चो, चोरी, मारपीट, डकैत, इस तरीके के जो कार्य होते हैं उसके लिए उन्हें दंड देने का प्रावधान होता है। तो अब किस तरीके से दंड दिए जाते हैं, मुख्य न्यायिक जो मजिस्ट्रेट हैं वो सात वर्ष तक का कारावास और न्यायिक मजिस्ट्रेट हैं उनको अधिकार है तीन वर्ष तक का कारावास देने की, ठीक है। तो इस तरीके से दीवानी न्यायालय में हम पैसों से संबंधित जुर्माना लगा देते हैं और फौजदारी न्यायालयों के अंतर्गत हम क्या करते हैं, उन्हें सात वर्ष का कारावास जो है वो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट द्वारा और न्यायिक मजिस्ट्रेट द्वारा तीन वर्ष तक का कारावास जो है वो लगाया जाता है। लोक अदालत जो है वो अधिनियम 2012 के अंतर्गत जो है वो स्थापित की गई। परिवार न्यायालय अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी के अंतर्गत स्थापित किया गया और ग्राम न्यायालय अधिनियम 2008 के अंतर्गत स्थापित किया गया। तो इसे भी आपको याद रखना है कि ग्राम न्यायालय जो है वह अधिनियम 2008 के अंतर्गत, परिवार न्यायालय अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी के अंतर्गत और लोक अदालत अधिनियम 2012 के अंतर्गत स्थापित किए गए। चलिए आज हमने इसे भी कंप्लीट कर लिया है न्याय व्यवस्था को, जो कि हमारा अंतिम चैप्टर था हमारी पॉलिटी का। इसके बाद जो वीडियो आएंगे वो आएंगे राजस्थान के आर्ट एंड कल्चर के, क्योंकि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और जो भी आपने RBSE की बुक में नहीं पढ़े हैं हम केवल उन्हीं की बात करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.